सबसे सिंपल तरीके से बनाएंगे और वीडियो को लास तक ज़रूर देखिए क्यूंकि इस वीडियो में मैं आपको एक सीक्रेट ट्रिक बताने वाली हूं जिससे आप गुलाब जमुन को और भी टेस्टी और स्पॉंजी बना सकते हैं तो वीडियो को लास तक देखना हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग स्वागत है आपका मनिशास कोकिंग किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं गुलाब जमुन बनाना शुरू करते हैं बेगुल सिंपल रसिपी है और जल्दी बनके रड़ी भी हो जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं तो मैं आपको बत गलाज पाल को ले रखा है तो अभी मैंने यहां पर फैकेट कोल के डाल दिया है अब मैं इनको गुंधूंगी थोड़ थोड़ पानी डलोंगी और गुंदूंगी आपको एकदम से पानी नहीं डालना है इसके अंदर ऐसे करके इसका डोव बना लेंगे हम इसको तो यह दिखिए मैंने आटा कुछ इस तरह से गूंद लिया है आप देख सकते हैं यहाँ पर अब मैं इसके उपार थोड़ा सा तेल डाल लूँगी लेंगे हमें सुपश इससे गूंद लेंगे टे लागाने की बादा वापस से तो यह दिखिए हमने आटिय में की इसको गूंद लिया था अब हम इसको 5 मिनेट के लिए ढखरके रख देंगे तो मैं अभी आटिया के लिए ढखके रखकते अब दीख फिन है अब में अधोर कीलो कर दो हुआ है अब में इसके अंदर इसमें एग लास पानी दाले लेकर ऑग अब मैं इसको थोड़ा सा मिक्स करते रहेंगे थायद ढ़से की अब को बीच बीच में इसको mix लेंगे तो यह देखिए आप में इसके अंदर इलाची बडूँगी टो छोटे चोटे एलाची है हमको बीज़ बीच मे पाक को चलाते रहना चाहिए तो हम लगातार आप आपको चलाते रहेंगे अगर आप इसको नहीं चलाएंगे तो यह नीचे लग जाएगा और चल जाएगा पूरा तो यह देखिए हमारा पाक बनके रेडी है अगर आपको पाक चक करना है तो कुछ आप इस तरह से इसको चक कर सकते हैं तो यह देखिए तो हमारा पाक बनके रेडी है अब हम गयस को बंड कर देते हैं तो यह देखिए हमने डो को पांच मिनट के लिए लगा था अब हम इसकी गोले बना लेते हैं गोले बनाने से पहले हम हातों में तेल लगा लेंगे ताकि डो हमारे हाथ पे चिपके ना हम बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा लेंगे डो ऐसे कुछ छोटे-छोटे सर्कल्स बना के हम रख देंगे तो यह देखिए हमने इसको बना के रेडि कर लिया है अब देख सकते हैं काफी Aim Princess घम यहाई कि अफ्यवादय तुम्हीं एक पैकिट में 40 पीस बनते हैं और हमने दो पैकिट लिए थे तो हमारे 800 में ते इसे के साथ आर अगए बढ़ते हैं सुम्हीनि התे आधा तो चलिए तेल हमारा गरम हो गया है अब जोमने गोले बनाय था इनको फ्राय कर लेते हैं तो यहां पर मेने गया इसको किया हुआ है अब मैं लो फल्म पर इनको फ्राय करूंगी एक एक करके हम दिरी दिरी समें डालते जाएंगे और Mix करते रहेंगे इंको अच्छे से brown होने ताक हम इंको fry करके लेंगे तो ये देखिए हमारी अच्छे से fry हो गये हैं अब हम इनको दूसरे container में निकाल लेते हैं अब बाकी भी हम ऐसे ही fry करके ले लेंगे तो यह देखिए मैंने सारी अच्छे से फ्राय करके ले लिया है यहां पर देख सकते हैं तो अभी हम इसको पाक के अंदर डाल देंगे हमारा सबन के वेडी हो गया है तो हम इनको पाक में डाल देंगे तो यह देखिए मैंने सारी इसके में डाल दिया है अब मैं इसको आदा गंटे के लिए ढख के रख दूँगी तो चलिए मिलते हैं आदे गंटे के बात में तो यह देखिए हमारा गुलाव जबन मन के रेडी है सिरफ पांच उनिट लगे आपको इसको बनाने में और कितना स इसको बनाना आप देख सकते हैं तो चलिए अब मैं आपको अंदर से भी थोड़ा सा तोड़ के दिखाती हैं यह देखिए तो यह देखिए कितना स्पॉंजी बनाए है यह देख सकते हैं तो आप इस रैसेपे को घर पर जरूद्वा कीजएगा मिलते हैं को और ऐसे ही न्यूँ रैसिपी के साथ में तब तक लिए अस चैनल को सप्क्राइब करें वीडियो को लाइक कर लेजए और शेयर कीजिए पने फ्रेंड और एलेटिऒ के साथ में और बेल आयकॉन दबान ना भूले कि जब भी हम एक न्यू रेसिपी अप्लोड करेंगे सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास आएगा तो चलिए मिलते हैं एक और ऐसे ही न्यू रेसिपी के साथ में तब तक ये खाते रहे और मस्त रहे धन्यवाद